Hello everyone, welcome back to my channel Riddhi official zone. तो दोस्तों आज के इस वीडियो आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, काफ़ी हद तक जो कि आपको कल जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन आया था उससे रिलेटेड ही है। तो आज की वीडियो में क्या क्या डिस्कस करूंगी आप लोगों की, क्या पता आप लोगों के काफ़ी हद तक बेनिफिशियल निकले। सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बताऊंगी कौन कौन से स्टूडेंट्स का आखिरकार कोड वाइज एग्जाम होगा और ये कोड वाइज सिस्टम क्या है, इसमें क्या क्या हो सकता है, कोड का मतलब क्या, एक सब्जेक्ट अदर सब्जेक्ट क्या, ये बहुत सारी कंफ्यूजन है जो काफ़ी स्टूडेंट के लिए है। तो ये वीडियो के एंड तक देखिएगा, ये मैं क्लियर कर दूंगी। दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक यह है कि आखिरकार कौन कौन से स्टूडेंट्स के प्रैक्टिकल होंगे या किसके वाइवा कैंसिल हो रहे हैं, नहीं हो रहे हैं, तो ये वीडियो के एंड तक आप लोगों को पता चल जाएगा। और तीसरा खासकर लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है कि खासकर बीएड सेकेंड ईयर वाले स्टूडेंट्स को कि आखिरकार उनका कोड वाइज एग्जाम होगा या नहीं होगा, ये वीडियो के एंड तक आप सबको ये इंफॉर्मेशन पता चल जाएगी। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट ये बात बता देती हूँ कि इन सब न्यूज़ देने के बाद लास्ट में मैं आप लोगों को आखिरकार ये बता दूंगी कि आखिरकार परीक्षा का जो कार्यक्रम है या फिर जिस जिसका जो जो चेंजेस हुआ है, आखिर उसका जो न्यू शेड्यूल या फिर आप न्यू डेट शीट बोल सकते हैं वो कब जारी होगा, क्या क्या प्रोसीजर है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो हेल्पफुल लगे तो दोस्तों लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, जिससे कि नेक्स्ट नोटिफिकेशन आपके पास जैसे ही आए उसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। तो सबसे पहले मैं ये आप लोगों को डिस्कस कर देती हूँ कि आखिरकार कौन कौन से स्टूडेंट हैं जिनके वन कोड यानी कि एक कोड का पेपर होगा। तो आप ध्यान से सुनिएगा, जैसे कि कमेंट में काफ़ी बच्चों को कंफ्यूजन थी, मैम हमारा होगा नहीं होगा, तो मैं क्लियर वाइज एक एक टॉपिक क्लियर कर दूंगी कि एक भी टॉपिक आपका ना रह जाए। तो इसलिए मैंने यहाँ पे लिख करके भी रखा है कि मैं उन स्टूडेंट का नाम क्लियरली ले लूँ। तो सबसे पहले जो स्टूडेंट हैं जो ccsu exam 2021 हो रहा है, जैसे कि कल की इंफॉर्मेशन में मैंने आप लोगों को बताया था कि 8 जुलाई से 8 अगस्त के बीच में ही सबके सबके एग्जाम होने हैं, यानी चाहे आप लोग सेमेस्टर के हो, Ba bsc या फिर आप लोग बीएड वाले स्टूडेंट हो, इन सबके एग्जाम किसी भी तरीके से 8 जुलाई से लेके 5 अगस्त तक के एट दी एंड बोला ही है, 8 तो एकदम लास्ट बोला है। तो आप लोग सोच लीजिए कि 8 जुलाई से पहले किसी भी स्टूडेंट का एग्जाम नहीं होगा। जिनका 2 जुलाई से होना था उनका भी निरस्त यानी कि कैंसिल कर दिया गया है, 8 जुलाई के बाद ही उन सबके एग्जाम होंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि आखिरकार Ba bcom और बीएससी ये तीन ही स्टूडेंट हैं जिनके सिर्फ कोड वाइज पेपर होंगे और इनको कोड पेपर यानी कि कोड वाइज पेपर देनी होगी। और दूसरा, जितने भी आपके यूजी और पीजी के आपके सेमेस्टर के एग्जाम में उसमें आपका कोई भी चेंजेस नहीं है। तो जो स्टूडेंट यूजी और पीजी में है तो दोस्तों आप लोग अच्छे से इंफॉर्मेशन ले लेना, उनके आपके शेड्यूल में कोई चेंजेस नहीं आया है, सिर्फ Ba bcom और बीएससी वाले स्टूडेंट को ही पेपर कोड यानी जो आपका कोड सिस्टम आया था एक ही कोड का पेपर उन्हें देना होगा। वीडियो के आगे डिस्कस करूंगी कि एक पेपर कोड में आप लोग कैसे क्या है, क्या प्रोसीजर है।
दूसरा, जो एमए और एमकॉम के जो प्राइवेट हैं वो फाइनल ईयर का वाइवा इसमें नहीं होगा। जो दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट मैंने आपको बोला था, तो वाइवा कौन से स्टूडेंट्स का नहीं होगा, जो एमए और एमकॉम के प्राइवेट स्टूडेंट वाले जो स्टूडेंट्स थे उन सबके वाइवा नहीं होंगे, ये फाइनल हो चुका है। उसके बाद आप लोगों का एलएलबी और एलएम के, सॉरी एलएलबी और एलएलएम के जितने भी शेड्यूल जारी किए गए थे तो दोस्तों वो सब नया जारी किया जाएगा, क्योंकि जो भी आपका पुराना शेड्यूल था वो सब कैंसिल कर दिया गया है, तो उसका एक नया आएगा। अब बात कर लेते हैं बीएड सेकेंड ईयर वालों के लिए। काफ़ी बीएड स्टूडेंट को कंफ्यूजन है, तो मैं बीएड फर्स्ट ईयर वालों को भी एक लास्ट में एक चीज़ बताऊंगी, क्योंकि बीएड फर्स्ट ईयर वाले काफ़ी कंफ्यूजन है कि उनका प्रमोट होगा नहीं होगा, क्या क्या चीज़ें हैं। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखिएगा ज़रूर। तो बीएड पेपर का जैसे ही कल के न्यूज़ में आपको पता चल गया कि ये फाइनल हो चुका है कि आप लोगों के एग्जाम सितंबर में नहीं होंगे, जुलाई में ही कराए जाएंगे। और आप लोगों का ये भी पता चल गया होगा कि 8 जुलाई से 8 अगस्त के बीच में ही आप लोगों का एग्जाम होगा और डेट शीट कब जारी होगी ये मैं आपको आगे बताती हूँ। उसके बाद आप लोगों को ये बोला गया है यूनिवर्सिटी की तरफ से कि इन जब सब चीज़ों में जो चेंजेस आए हैं, यानी कि जो स्टूडेंट्स के कोड वाइज होंगे या फिर बीएड के एग्जाम जो सितंबर से ना होंगे जुलाई में होंगे, उनका सबका कार्यक्रम जल्दी से जल्दी जारी कर दिया जाएगा। और जो आप सबके पेपर की, यानी कि जो भी आप सबके पेपर की टाइमिंग हो है वो है आपके डेढ़ घंटे का पेपर होगा। और ये सारे के सारे एग्जाम 8 जुलाई से 5 अगस्त के बीच किसी भी तरह करानी है, ये आपका ऑफिशियल नोटिस आ गया है। उसके बाद आप लोगों को क्या बोला है कि एक कोड से दूसरे कोड का क्या मतलब है, यानी जो एक कोड करना है उसमें बाकी सब्जेक्ट के कोड में नंबर कैसे मिलेगा, वो प्रोसीजर क्या है। तो दोस्तों इसमें आपको ये होना है कि जो एक कोड में आपको जो नंबर मिलेगा, यानी कोई भी स्टूडेंट अगर अपने एक कोड को चुनता है कि वो इस टॉपिक पर ही एग्जाम देना चाहता है, तो बाकी के सारे पेपर में आपके उसी कोड के अकॉर्डिंग नंबर लगा दिए जाएंगे, ठीक है, और वही आपके सारे के सारे कोड के नंबर माने भी जाएंगे। अब आपको ये बताना है कि कौन से विषय में आप लोगों का कोड का पेपर होगा। तो यहाँ पे लिखा है मैंने आपकी Ba bcom के जितने भी रेगुलर और प्राइवेट के स्टूडेंट हैं और जो बीएससी के फाइनल ईयर के जितने भी स्टूडेंट हैं उनको क्या करना है, केवल सिर्फ एक ही कोड का पेपर देना होगा। और जो आपके यूनिवर्सिटी है यानी कि जो आपके कॉलेज के हैं उन लोगों ने ऑलरेडी ही आप लोगों को चॉइस करने का मौका देंगे कि आपको कौन से सब्जेक्ट पे देना है। यानी आपको किसी भी पेपर में या तो अगर जिस स्टूडेंट के 2 या 3 पेपर कोड की परीक्षा होती होंगी तो उसको आप क्या करना होगा, एक ही कोड का पेपर देगा वो। अगर कोई स्टूडेंट, अगर जो भी मैंने आपको बताया है कि Ba bcom और बीएससी वाले स्टूडेंट, तो इनके अगर इनके 2 या 3 आपका कोड का पेपर होता था तो अब एक ही कोड का पेपर होगा और वही कोड का पेपर आप लोग का किसमें इंक्लूड हो जाएगा, बाकी के सारे सब्जेक्ट में नंबर ऐड हो जाएंगे। और आप लोगों से कॉलेज में चॉइस पूछा जाएगा, तो इसलिए आप लोग डाउट मत रखिएगा कि चॉइस होगी नहीं होगी, तो आपको पूरी की पूरी अपॉर्चुनिटी मिलेगी और बच्चे को पूरा चॉइस करने का मौका होगा कि वो कौन से सब्जेक्ट पे पेपर देना चाहता है। और जितने भी आपके प्रोविजनल सेमेस्टर के एग्ज़ाम हैं, जितने भी आप लोग के सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं दोस्तों, उसमें कोई चेंज या नहीं है। प्रोविजनल सेमेस्टर के स्टूडेंट्स में कोई भी चेंजेस नहीं है, याद रखिएगा। और यूजी और पीजी के प्रोफेशनल फाइनल जितने भी सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं उनके में भी कोई शेड्यूल में कोई चेंज नहीं है, राइट। और नेक्स्ट जो आपको मैं बताऊंगी वो है एलएलबी और एलएलएम का, जिसका फाइनल सेमेस्टर के जो आपकी क्या है तिथि अभी जो नेक्स्ट आएगी वो, क्योंकि जो पहले थी उसको चेंज कर दिया गया है, उसको आप लोग मत मानिएगा। नया जो आपका शेड्यूल जारी होगा, नया कार्यक्रम जल्दी से जल्दी जारी कर दिया जाएगा। तो दोस्तों अब अब मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट जो कि बीएड सेकेंड ईयर वाले स्टूडेंट के लिए है, उनके लिए ये न्यूज़ दी गई है कि जो भी बीएड फाइनल ईयर के पेपर अब जुलाई में होंगे और उनको सारे के सारे पेपर देने होंगे। तो याद रखिएगा कि उनको सारे पेपर के यानी सारे कोड के पेपर देने होंगे, उनके लिए कोई चॉइस नहीं है, याद रखिएगा और अपनी कंफ्यूजन को दूर कर लीजिएगा दोस्तों। तो इसलिए अब आप लोग अपने स्टडी को मेंटेन कर सकते हैं कि कम से कम अब आपको कंफ्यूजन दूर हो गई होगी कि बीएड सेकेंड ईयर के अब फाइनली कोई भी कोई चेंजेस नहीं आए हैं। अब कुछ स्टूडेंट के ये भी दिक्कत थी दोस्तों कि आखिरकार बीएड फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स प्रमोट हुए हैं नहीं हुए हैं, काफ़ी हद तक इसके मैसेजेस आए हैं, बच्चों को काफ़ी कन्फ्यूजन है। तो दोस्तों मैं आपको एक बात बता देती हूँ, इसका ऑफिशियल नोटिस नहीं आया था कि बीएड फर्स्ट ईयर वालों को फाइनली प्रमोट कर दिया गया हो, बट ये न्यूज़ ज़रूर दी गई थी कि बीएड फर्स्ट ईयर वालों को प्रमोट किया जाएगा और उसमें बच्चों को जल्द से जल्द फॉर्म भरवाने के लिए, जिससे वो बच्चा फॉर्म भरेगा और उसको प्रमोशन मिल जाएगी, ये आपका फाइनल कर दिया जाएगा। आप लोग खुद सोचिए कि आपको पता है कि कोई भी एग्ज़ाम होने से पहले आपको विद इन अ वन वीक नहीं तो आपको 20 से 25 दिन पहले ही आप लोग को एक फॉर्म भरवाया जाता है जिससे आप लोग के एग्ज़ाम होते। तो दोस्तों इससे ऐसा कोई नोटिफिकेशन नहीं आया, तो ऑब्वियसली बात है कि आप लोगों के पूरे के पूरे चांसेस है कि आपको प्रमोशन मिल गया है, तो आप लोग डाउट मत लीजिएगा। अब आप लोगों के कमेंट आएंगे कि मैम ऑफिशियल नोटिस नहीं आया, आप इतने श्योरिटी से कैसे कह सकते हो। तो आप लोग कुछ टाइम वेट करिए, आपको खुद ही पता चल जाएगा कि आखिरकार बीएड फर्स्ट ईयर ccsu के स्टूडेंट प्रमोट हैं। ये आपको मैं गारंटी है कि इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि अगर इसमें प्रमोशन नहीं मिलता स्टूडेंट्स को तो काफ़ी हद तक लोगों को क्या हो जाता, बीच में न्यूज़ आती। बट बीएड फर्स्ट ईयर का जो पहले न्यूज़ आई थी वो यही बोल दिया गया था कि उनको प्रमोशन के लिए तैयारी कराई जा रही है, फॉर्म निकाले जाएंगे, जिससे कि बच्चों को क्या कर दिया जाएगा, प्रमोशन मिल जाएगा। तो दोस्तों I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा कि बीएड सेकेंड ईयर वाले स्टूडेंट्स का कोई भी आप लोगों का कोड वाइज नहीं है। आप लोग अपना, जैसे भी मैंने आपको Exam pattern अपने चैनल पे वीडियो अपलोड कर रखी है कि Exam pattern क्या-क्या था, जितने घंटे का है और लॉन्ग से लेकर वेरी शॉर्ट और शॉर्ट में क्या क्या चेंजेस आए थे। वैसे लॉन्ग क्वेश्चन में कोई चेंजेस नहीं था, उसमें लास्ट ईयर की तरह था, बस इस बार जो चेंजेस आए हैं 2021 में वो यही है कि शॉर्ट क्वेश्चन में आप लोगों को पहले चॉइसेस ज़्यादा मिलते थे, इस बार सिर्फ चार क्वेश्चन में से दो ही करने हैं और लास्ट ईयर आपको आठ या छः क्वेश्चन में से कोई दो क्वेश्चन करने होते थे। तो थोड़ा सा ही चेंजेस आया है, ऐसा कोई चेंजेस नहीं आया। तो दोस्तों अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए, क्योंकि आप लोगों का जितना भी मैंने अभी जितने स्टूडेंट्स का आपको आज वीडियो में बताया है, इन सब का कार्यक्रम यानी कि इन सब की नोटिफिकेशन आज शाम तक आप लोगों को वेबसाइट से मिल जाएगी और जैसे ही वो वेबसाइट पे आएगी मैं आप लोगों तक लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचा दूंगी। तो I hope दोस्तों आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया होगा, बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूले होगे, जिससे कि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच जाएगी। तो दोस्तों आज की वीडियो इतनी ही है। अगर वीडियो हेल्पफुल हुई है तो लाइक जरूर कीजिएगा, जिससे कि आप लोगों की मोटिवेशन से ही मैं नेक्स्ट वीडियो जल्द से जल्द आप लोगों के लिए लेकर आऊँगी। बाकी कि आप लोगों के बीएड सेकेंड ईयर वाले स्टूडेंट्स के लिए मैंने अपने चैनल पे Environmental education की प्लेलिस्ट को पूरा कर दिया है, तो दोस्तों वो वीडियो जरूर देखिएगा, आपके एग्जाम में काफ़ी हद तक बेनिफिशियल होगी। और डेली आपकी मॉर्निंग में ट्वेल्व ओ क्लॉक आपकी Gandhi Ji ki nai talim की वीडियो अपलोड हो रही है, तो अगर आप लोग मेरे चैनल पर नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए और वो वीडियो आप लोग डेली देखते रहिए। वो वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। विद डिटेल मैं आप लोगों के लिए डिस्क्राइब कर रही हूँ कि कोई भी एक टॉपिक आपका ऐसा ना रह जाए जो आपको एग्जाम में प्रॉब्लम क्रिएट करे। तो दोस्तों I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों आज की वीडियो बस छोटी सी इतनी ही है। नेक्स्ट वीडियो पे जल्द से जल्द मिलूंगी कि क्या आखिरकार कॉलेज से आप लोगों का क्या, कौन से स्टूडेंट्स का कौन सा कार्यक्रम जारी हुआ है, वो नेक्स्ट वीडियो पे मैं जल्द से जल्द आप लोगों को डिस्कस कर दूंगी। तो दोस्तों आज की वीडियो बस इतनी ही है। नेक्स्ट वीडियो पे जल्द से जल्द मिलती हूँ। Thank you for watching, bye.